जय हिंद दोस्तों, Ahamad Technology में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सभी की o level की तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आप सभी जानते हैं o level exam जो है वो तेईस मार्च से स्टार्ट होंगे और केवल एक महीना भी आपके पास अब पूरा नहीं है। तैयारी करने के लिए आपके पास एक महीना भी नहीं है, इसलिए आप अच्छे से तैयारी कीजिए ताकि आप o level exam को अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई कर सके। और कुछ MCQ question जो o level exam में बार बार पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते हैं, वो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है, पंद्रह सोलह क्वेश्चन है केवल, और आपको यहाँ से गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ चार से पाँच क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिल जाएंगे, MCQ में भी मिल जाएंगे, और जो लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो आपको ध्यान से देखना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। ठीक है दोस्तों, इन क्वेश्चनों को आप नोट डाउन कर सकते हैं और आप कोई भी प्रीवियस ईयर question paper उठाकर देख सकते हैं, यहाँ से आपको हर पेपर में क्वेश्चन मिल जाएगा। ठीक है भाई, तो मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं जो बार बार रिपीट हुए हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है भाई, जो क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, बार बार पूछा जाता है, एक है I P V four और I P V six. इसमें से आपके एग्जाम में एक आना तय है MCQ में। ठीक है, या तो आपसे I P V four का एड्रेस पूछेगा या I P V six का एड्रेस पूछेगा। क्वेश्चन इस तरह से आता है कि I P V four का एड्रेस क्या है, तो ये बत्तीस बिट का होता है। ठीक है, I P V four ये वर्जन होता है, I P V four ये बत्तीस बिट का होता है और I P V six एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। ये आपको ध्यान रखना है, याद रखना है। ठीक है, उसके बाद है T C P I P protocol में कितनी लेयर होती हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस में आया था, सितंबर दो हज़ार इक्कीस में जो पेपर हुआ था o level का, उसमें ये पूछा गया था। और इसकी T C P I P में दोस्तों transmission control protocol, internet protocol, इसमें चार लेयर होती हैं, लेकिन एग्ज़ाम में जो ऑप्शन थे उसमें चार ऑप्शन में ही नहीं था, उसमें पाँच, छः और सात और आठ ऑप्शन में थे। तो बच्चे कंफ्यूज थे कि हमने तो चार पढ़ा है और ऑप्शन में चार है ही नहीं, तो अब हम क्या करें। तो फिर उस कंडीशन में आप पांच ऑप्शन को, जो पांचवा आपका ऑप्शन है उसको आप चूज़ कर सकते हैं, पांच आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर चार नहीं है तो पाँच कर सकते हैं, और अगर चार है और पाँच है तो आप चार सिलेक्ट करेंगे, चार अपने आंसर को चूज़ करेंगे भाई। ठीक है, चार लेयर कौन कौन सी होती हैं? Network access layer, internet layer, transport layer और एप्लीकेशन लेयर। यहाँ पे चारों लेयरों के नाम हैं, इनको आप ध्यान से पढ़ लीजिए। क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है आपके एग्जाम में कि निम्नलिखित में से कौन सी T C P I P की लेयर नहीं है। आपको तीन लेयर दे देगा और एक लेयर बता देगा आपको, तीन लेयर तो दे देगा दोस्तों इसमें से, और एक लेयर कोई और से दे देगा, तो आपको बताना होगा कि कौन सी T C P I P की लेयर नहीं है। तो आपको इनको याद रखना है। ट्रिक मैंने यहाँ पे लिखी है नीटा, यानी नेटवर्क एन से हो जाएगा नेटवर्क एक्सेस लेयर, और आई से हो जाएगा इंटरनेट लेयर, टी से हो जाएगा ट्रांसपोर्ट लेयर, और ए से हो जाएगा आपका एप्लीकेशन लेयर। ठीक है भाई, तो एक क्वेश्चन में आपको मैं दो तीन क्वेश्चन बता रहा हूँ, आपको ध्यान से देखना है, यहीं से क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में MCQ में।
और उसके बाद OSI मॉडल में कितनी लेयर होती हैं, ये दोस्तों 2021 में लॉन्ग में पूछा गया था कि OSI की प्रति एक लेयर के बारे में विस्तार से समझाइए, ठीक है। तो यहाँ से आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन तैयार हो जाता है आपका। OSI की सात लेयर होती हैं, सातों के बारे में आपको लिखना होगा पाँच नंबर में। थोड़ा थोड़ा आप सातों के बारे में लिख सकते हैं, आपके पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर पूछे कि कितनी लेयर होती है MCQ में, तो सात लेयर होती हैं। कौन कौन सी होती हैं वो भी मैंने यहाँ पे लिखा है। सबसे पहले नीचे से हम स्टार्ट करते हैं। Physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर। नीचे से इसलिए लिखवाया मैंने क्योंकि इसको याद करने की एक ट्रिक है। प्यारे दोस्त नरेश तुम्हारी शादी पर आऊँगा, ठीक है। पी से हो जाएगा फिजिकल लेयर, डी से हो जाएगा डाटा लिंक लेयर, एन से हो जाएगा नेटवर्क लेयर, टी से ट्रांसपोर्ट लेयर, एस से सेशन लेयर और पी से प्रेजेंटेशन लेयर और ए से आपका एप्लीकेशन लेयर। तो इस ट्रिक से आप इनको याद भी रख सकते हैं। और ऊपर की जो तीन होती हैं वो सॉफ्टवेयर लेयर होती हैं और नीचे की हार्डवेयर लेयर और बीच वाली जो होती है वो OSI का दिल माना जाता है, हार्ट ऑफ OSI। तो आप इस ट्रिक से इन सातों लेयरों को याद कर सकते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है कि OSI की पांचवी लेयर कौन सी है या तीसरी लेयर कौन सी है, तो आप इस ट्रिक से बता सकते हो, ठीक है दोस्तों। अगर ये ट्रिक आपके याद है तो आप इस ट्रिक से बता सकते हो कि OSI की तीसरी लेयर कौन सी है, ठीक है। आगे चलते हैं। बायोस की फुल फॉर्म कई बार पूछी गई है o level exam में। Basic input output system BIOS की फुल फॉर्म होती है। उसके बाद CSS की फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकता है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट CSS की फुल फॉर्म होती है। और उसके बाद पेस्ट करने की शॉर्टकट की, पेस्ट करने की शॉर्टकट की, ये भी एग्जाम 2000, वो ये भी क्वेश्चन दोस्तों 2021 में पूछा गया था कि पेस्ट करने की शॉर्टकट की क्या है। तो कंट्रोल वी पेस्ट करने की, कंट्रोल एक्स कट करने की, कंट्रोल जेड अंडो और कंट्रोल वाई रेडो। आपको सारी शॉर्टकट की याद होनी चाहिए ए से जेड तक की, कोई भी आपसे पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद ईमेल में सीसी का मतलब क्या होता है? सीसी का मतलब आप सभी जानते होंगे कार्बन कॉपी होता है। और अगर सी से पहले बी लगा दिया जाए यहाँ पे तो इसका हो जाएगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी ईमेल में, ठीक है भाई। OTP का पूर्ण रूप ये भी 2021 में पूछा गया था, इतना simple question, one time password, ठीक है। उसके बाद है बस टोपोलॉजी को डैश टोपोलॉजी कहा जाता है, यानी बस टोपोलॉजी को और किस नाम से जाना जाता है? रैखिक बस टोपोलॉजी के नाम से जाना जाता है। ये MCQ में नहीं, ये आपसे फिल इन द ब्लैंक्स में पूछ सकता है, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि बस टोपोलॉजी को डैश टोपोलॉजी कहा जाता है, तो आपको यहाँ पे रैखिक बस टोपोलॉजी फिल करना होगा एग्जाम में। उसके बाद ईथरनेट बस टोपोलॉजी में इस्तेमाल किया जाता है, यानी आपको यहाँ पे डैश देगा और पूछेगा बस टोपोलॉजी में इस्तेमाल किया जाता है, चार ऑप्शन देगा और आपको ईथरनेट यहाँ पे फिल करना होगा। आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ईथरनेट।
उसके बाद दोस्तों टीसीपी ओएसआई की ओएसआई मॉडल की डैश लेयर पर कार्य करता है, ठीक है। क्वेश्चन आपसे पूछा है कि टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो है वो ओएसआई की ओएसआई मॉडल की किस लेयर पर कार्य करता है, तो टीसीपी ओएसआई मॉडल की ट्रांसपोर्ट लेयर पर कार्य करता है, ठीक है। टीसीपी ओएसआई की ट्रांसपोर्ट लेयर पर कार्य करता है। उसके बाद है एफटीपी ओएसआई की किस लेयर पर कार्य करता है, तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल एफटीपी की फुल फॉर्म होती है, ये आपसे पूछ सकता है। और ये ओएसआई की एप्लीकेशन लेयर पर कार्य करता है, वर्क करता है, ठीक है। इसी तरह के दोस्तों O level exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्विटर किस का एग्जाम्पल है, आपसे पूछा है Twitter is example of social networking site. So Twitter जो है दोस्तों वो सोशल नेटवर्किंग साइट का उदाहरण है, एग्जाम्पल है, ठीक है। उसके बाद शॉर्टकट की फॉर हेल्प, अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप किस शॉर्टकट की का यूज़ करोगे, एफ वन, ठीक है। एफ वन का आप यूज़ करोगे हेल्प लेने के लिए। ये भी 2021 में पूछा गया था, रिपीट होते हैं ये क्वेश्चन बार बार। वन के बी डैश बाइट के बराबर होता है, तो वन के बी आपका, के बी का मतलब होता है किलोबाइट, और ये आपका एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर होता है, ठीक है। कंप्यूटर का मस्तिष्क, उसके बाद दोस्तों कंप्यूटर का मस्तिष्क यानी कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है, सीपीयू को कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू की फुल फॉर्म होती है और इसको कंप्यूटर का दिमाग माना जाता है। उसके बाद रैम और रोम की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, रैम और रोम की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी रैम और रोम की फुल फॉर्म होती है, ठीक है। रैम और रोम की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनके बारे में एक लॉन्ग क्वेश्चन बनता है कि रैम और रोम के बारे में विस्तार से समझाइए, इनके बारे में अंतर क्या है इनके बीच में, और इनकी आपसे एक्सप्लेनेशन पूछेगा कि इनका एक्सप्लेनेशन करिए, पाँच नंबर में आपको लॉन्ग क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। बेस सोलह में संख्याओं को हेक्साडेसिमल कहा जाता है, ठीक है। ये भी 2021 में पूछा गया था सितंबर में कि बेस सोलह में संख्याओं को डैश कहा जाता है, चार ऑप्शन दिए थे तो उसमें आपका हो जाएगा हेक्साडेसिमल, ठीक है। लैन मैन वैन इन तीनों की फुल फॉर्म पूछेगा और एक लॉन्ग क्वेश्चन बनना तय है, मैं आपको बता दूं गारंटी के साथ। लैन से, मैन से या वैन से, या तो तीनों के बीच में अंतर पूछेगा, या दो का बीच में अंतर पूछेगा, या एक के बारे में विस्तार से पूछेगा कि एक के बारे में विस्तार से समझाइए, लाभ हानि और इसके क्या फ़ायदे हैं। इस तरह से आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा, या तीनों के बीच में अंतर, आपको तीनों को पढ़ के जाना है, क्या पता आपके एग्जाम में कौन सा पूछ ले, ठीक है। उसके बाद इन तीनों की full form local area network, metropolitan area network और वाइड एरिया नेटवर्क, तीनों की फुल फॉर्म होती है, याद रखना। एस एस एल क्या है, ये सिक्योर कनेक्शन होता है एस एस एल एक, ठीक है। उसके बाद एक्स एम एल, इसकी फुल फॉर्म पूछ सकता है आपसे एग्जाम में, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज एक्स एम एल की फुल फॉर्म होती है। उसके बाद H T T P, H T M L, U R L, F T P, P O P, B C C, T C P, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो बार बार रिपीट होती है, कॉमन सी फुल फॉर्म है ये, कोई हार्ड नहीं है।
इसको ये सारी आपको याद होनी चाहिए। H T T P hyper text transfer protocol, H T M L hyper text markup language, U R L uniform resource locator, F T P file transfer protocol, P O P post office protocol, B C C blind carbon copy और T C P transmission control protocol. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है, कॉमन सी फुल फॉर्म है, ये आपके एग्जाम में यहाँ से एक आएगी हंड्रेड परसेंट, मैं आपको बता सकता हूँ श्योरिटी के साथ, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ लेना इनको, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैंने आपको बताया। यहाँ से दोस्तों चार से पाँच क्वेश्चन आपके एग्जाम में आना तय है, ठीक है भाई। तो ध्यान से पढ़ लेना, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको उस टॉपिक पे वीडियो मिल जाएगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।